srk शर्म करो, किंग खान शर्म करो। भाई पूरा सोशल मीडिया इसी से भरा हुआ है, ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब कुछ भी ले लो भाई। जब से pathaan का बेशरम रंग पहला सॉन्ग आया है बस यही चल रहा है। क्यों? गाना हो चुका है ब्लॉकबस्टर, सुपर डुपर हिट। मैं बात करूं 10 घंटे में व्यूज की तो आ चुके हैं 92 लाख व्यूज, 6.1 लाख लाइक्स और 65 के कमेंट्स। आप 92 लाख व्यूज में 6.1 लाख भाई साहब लाइक्स, इसका मतलब क्या होता है कि लोगों को गाना बहुत पसंद आ रहा है। ये सब कुछ ऑर्गेनिक है, कुछ भी फेक नहीं है। अब लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रहा, हेटर्स को बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो क्या कर रहे हैं, किंग खान shahrukh khan को टारगेट बोल कर रहे हैं। वो बोल रहे हैं भाई आपने किया क्या है, 3 फ्रेम में आकर शर्टलेस हो गए हो, 8 पैक्स ऐप दिखा रहे हो, यहां से रिब्स दिखा रहे हो और सारा क्रेडिट ले गए हो। मेहनत किसने करी है? मेहनत करी है deepika padukone ने। उनको आपने एकदम से भाई साहब छोटे छोटे कपड़ों में दिखा दिया, रस भरी चुसवा रहे हो, यही चीजें रह गई थी, वल्गैरिटी दिखा रहे हो। इसके दम पर अगर अपना गाना हिट आप मानते हो तो बिल्कुल नहीं है भाई, ऐसा नहीं है। ये सॉन्ग की डिमांड है। अब देखो सॉन्ग कहां पे है, लोकेशंस कहाँ है, स्पेन में शूट हो रहा है, तो भाई वहां पर साड़ी पहन के थोड़ी नाचेगी यार, वहां पर तो यही होगी, एक पार्टी एंथम है, इतना जबरदस्त म्यूजिक है। ऊपर से आप बोल रहे हैं कि भाई म्यूजिक कॉपी है, लिरिक्स कॉपी है, कुछ भी मजा नहीं आ रहा, धुन चुरा ली, क्या है क्या। shahrukh khan को आपने एक बोल नहीं दिया, क्रेडिट shahrukh khan ले रहा है। भाई कहां बोला है shahrukh khan ने, वो क्रेडिट ले रहे हैं। वो यार पूरी टीम का काम है यार, पूरी pathaan टीम का काम है। कहां बोला गया है कि shahrukh khan क्रेडिट ले रहे हैं? बस ये है कि shahrukh khan के नाम पर फिल्म बनाई गई है, उन्हीं के नाम पर यह बिजनेस करेगी, तो ऑब्वियस सी बात है जो फैंस हैं वो shahrukh khan को आगे रखकर फिल्म को देख रहे हैं और जो मेकर्स हैं उन्हीं को आगे रखकर फ्रंट पर रखकर फिल्म को बेच रहे हैं। बस यही है, इसमें आप क्या शर्म करो शर्म करो लगा रखा है भाई। वैसे आप बोलते हैं कि बॉलीवुड से कुछ आ नहीं रहा, जब आ रहा है तो प्लीज यार उसको सपोर्ट करो ना। नेगेटिविटी इतनी क्यों, अभी से क्यों यार? रिलीज होने तो बकवास होगी फिल्म, बेकार होगी तो हम ही सामने से आकर बोलेंगे। समझ नहीं आता यार। बाकी इस वीडियो में इतना ही, thanks for watching.